तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। बात करेंगे एशियन पेंट के बारे में, साथ ही बात करेंगे Berger Paints के बारे में भी। तो Asian Paints या Berger Paints के बारे में हम बात करें उससे पहले आज मार्केट का हाल हम जान लेते हैं। दोस्तों निफ्टी फिफ्टी की अगर बात करें तो पॉइंट टू सिक्स परसेंट की तेज़ी आज के दिन निफ्टी फिफ्टी में देखने को मिली है। हालांकि ओपन काफ़ी ज़्यादा हायर हुए थे मार्केट, वहाँ से लगातार गिरावट हमें देखने को मिली है। सत्रह दो सौ के मार्क के आसपास की ओपनिंग है और सत्रह एक सौ इक्यावन के मार्क के आसपास की क्लोजिंग हमें मार्केट में देखने को मिली है। सेंसेक्स की अगर बात करें तो सेंसेक्स में भी ज़ीरो पॉइंट टू फोर परसेंट की तेज़ी है और सेंसेक्स भी ओपन हुए थे जिस लेवल पे, वहीं के आसपास की क्लोजिंग जो है हमें देखने को मिल रही है। ज़्यादा मार्केट में उतार चढ़ाव आज देखने को नहीं मिले हैं, ना ज़्यादा नीचे मार्केट गिरा है, ना ज़्यादा ऊपर मार्केट आज के दिन चढ़ पाया है। तो सीधे शुरू करते हैं मुद्दे की बात। तो एशियन पेंट को कैरी करना यानी कि अपने पोर्टफोलियो में होल्ड करके रखना अभी के समय में कितना फ़ायदेमंद है, या फिर एशियन पेंट नहीं तो Berger Paints या फिर दोनों जिनके पोर्टफोलियो में है वो क्या कैरी कर सकते हैं आगे और कितना जो है प्रॉफिटेबल हो सकता है उनके लिए, क्योंकि हम लगातार हमें देखने को मिल रहा है कि ग्लोबल स्लो डाउन और जो डिमांड और की जो बात चल रही है, यानी कि डिमांड में काफ़ी ज़्यादा कमी हमें देखने को मिल रही है और उसी का कारण है कि चाहे Berger Paints हो चाहे Asian Paints हो, हमें जो है इनका जो प्राइस है सपोर्ट के आसपास जो है शेयर अभी के समय में मार्केट में ट्रेड होते हुए देखने को मिल रहे हैं। एशियन पेंट की अगर हम बात करें तो अट्ठाईस सौ उनतालीस रुपये का जो है करंट प्राइस आज के दिन देखा गया है। सपोर्ट की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे डबल बॉटम बनाता हुआ देखने को मिला था पच्चीस सौ पचास रुपये के लेवल के आसपास। वापस से जो है शेयर ने सपोर्ट अपनी ले ली है इस लेवल पे और शेयर जो है वहाँ से हमें ऊपर जाता हुआ कुछ देखने को मिल रहा है। तो क्या ये जो तेज़ी है या फिर हम ये, ये कहें कि ये जो सपोर्ट है उस सपोर्ट को ब्रेक नहीं करेगा आने वाले समय में और यहाँ से जो है ऊपर जाएगा शेयर या फिर इसी जगह पे सस्टेन करेगा। बात करें इस बारे में उससे पहले Berger Paints के बारे में अगर देखें तो Berger Paints का भी हाल कुछ उसी तरह का है, शेयर सपोर्ट के आसपास हमें अवेलेबल है और ये भी जो है डबल बॉटम हमें बनाता हुआ देखने को मिल रहा है। यहाँ पे हालांकि पहला जो इसने अपना लो लगाया था वहाँ से जो है थोड़ा नीचे जाता हुआ हमें देखने को मिला था, यानी कि अपनी जो पहली सपोर्ट थी उसको थोड़ा सा ब्रेक करता हुआ हमें देखने को मिला था। पाँच सौ चौरानवे रुपये का लेवल है, छः सौ रुपये के आसपास का लेवल है। रेसिस्टेंट की बात करें तो छः सौ तीस रुपये के आसपास का रेसिस्टेंट हमें शेयर का नज़र आता है। तो छः सौ तीस रुपये के रेसिस्टेंट को अगर ब्रेक करता है तब कहीं जाके जो है सात सौ रुपये का लेवल हम इसमें एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो जो भी एशियन पेंट या Berger Paints को कैरी कर रहे हैं अपने पोर्टफोलियो में होल्ड कर, होल्ड करके रखा हुआ है, जिन लोगों ने शॉर्ट टर्म के लिए होल्ड करके रखा हुआ है तो वो लाइक ट्रेडिंग जैसे करते हैं, स्टॉप लॉस लगा के अपना कैरी कर सकते हैं।
जिन लोगों ने लॉन्ग टर्म के लिए जो है पोर्टफोलियो में रखा हुआ है इन दोनों ही शेयर को, तो वो आगे जो है कंटिन्यू अपना कर सकते हैं। एक चीज़ मैं यहाँ पे बताता चलूँ कि कोई भी शेयर हो, कितना भी अच्छा शेयर हो, 80% ऑफ टाइम जो होता है वहाँ पे शेयर कंसोलिडेट होता है और 20% ऑफ जो टाइम होता है वहाँ पे जो है शेयर हमें रैली देता हुआ देखने को मिलता है। तो हमें जो है जब भी हम किसी भी शेयर में, चाहे कितनी अच्छी कंपनी क्यों ना हो, उसमें निवेश करें, तो हमें पेशेंस रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। अगर हम पेशेंस नहीं रखेंगे तो हमें जो है मार्केट कुछ भी नहीं देगा। और कभी-कभी तो हम मान लीजिए कोई स्टॉक आपने जो है पाँच सौ रुपये पे ख़रीद लिया, ठीक है, और वो पाँच सौ रुपये से जो है लगातार चार सौ रुपये पे आ, मतलब चला गया और चार सौ रुपये पे ही है, छः महीने साल भर से चार सौ रुपये पे है, तो आपका अगर आपके पास पेशेंस नहीं है तो या तो आप लॉस बुक कर लोगे और नहीं तो वो जैसे ही पाँच सौ रुपये पे आएगा आप जो है वहाँ से एग्जिट कर जाओगे। तो ये जो कंसोलिडेशन जोन होता है जहाँ पे शेयर एक जगह टिकता है और उसके बाद जब वो आगे भागता है तब वो कंटिन्यूसली उसमें रैली देखने को मिलती है। मोस्ट ऑफ द stocks जो होते हैं वो इसी तरह से काम करते हैं शेयर मार्केट के अंदर। आर्टिकल को समझेंगे। वाई एशियन पेंट, एक minute, why Asian Paint to Berger Paint may find demand revival hard to sustain. कहने का मतलब क्या है कि जो भी डिमांड का जो रिवाइवल की बात चल रही है, कहीं ना कहीं उसमें जो है वहाँ पे सस्टेन करने में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। कंपनियों का कहना है कि जो डिमांड है वो यहाँ पे जो है बढ़ती हुई डिमांड में जो है रिकवरी हमें देखने को मिल रही है और जो कंजप्शन है, कंजप्शन जो है बढ़ती हुई हमें देखने को मिल रही है। लेकिन क्या ये इतना आसान है कि ऐसी महँगाई के समय में, ऐसी ग्लोबल स्लो डाउन के समय में इतना आसान है कि एकदम से जो डिमांड है वो जो पहले डिमांड चल रही थी वो हमें डिमांड देखने को मिल जाए, या फिर जो स्टॉक का प्राइस है वो वापस से हमें ऊपर की तरफ, या जो मार्जिन कंपनी के टूट रहे हैं अभी के समय में महँगाई की वजह से, क्योंकि कमोडिटी मार्केट में जो रॉ मटेरियल है वो काफ़ी ज़्यादा महँगा कंपनी को मिल रहा है, मार्जिन टूट रहे हैं, तो क्या मार्जिन जो है एकदम से ही सही हो जाएँगे? कहने का मतलब ये है कि राह जो भी है वो इतनी आसान नहीं है। डिमांड रिवाइवल होने के बाद भी काफ़ी ज़्यादा दिक्कतों का सामना जो है stocks को करना पड़ सकता है। Paint maker are seeing an upswing in demand. कहने का मतलब ये है कि जो भी पेंट बनाने वाली कंपनियां हैं वो डिमांड में जो है अपस्विंग यानी कि ऊपर रिकवरी हमें देखने को मिल रही है, क्योंकि कंज्यूमर, आगे हम देखते हैं consumer spend on getting a fresh coat ahead of monsoon, ठीक है, but for companies that may be hard to sustain without inflation falling meaningfully, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि जब तक महँगाई कंट्रोल में नहीं आती है तब तक जो है इन stocks का जो भी पेंट मेकर या और दूसरी कंपनियां हैं, कुछ और कंपनियां हैं, उनका जो है कुछ भला नहीं होने वाला है जब तक महँगाई को कंट्रोल में नहीं किया जा सकता।
अगर हम कंपनियों के मार्जिन पे नज़र डालें तो पहले नंबर पे एशियन पेंट है, ठीक है, दूसरे नंबर पे Berger Paints है। तो Asian Paints और Berger Paints के अगर हम मार्जिन्स पे बात करें तो फाइनेंशियल ईयर 2021 में क्वार्टर थ्री में जो है 20 परसेंट से ऊपर के मार्जिन देखने को मिल रहे थे हमें, चाहे वो Berger Paints हो चाहे Asian Paints हो। उसके अगले क्वार्टर में 20 के नीचे जो है चला जाता है Asian Paints और जो है 18 के आसपास चला जाता है Berger Paints. उसके आगे अगर हम बात करें तो 18 के आसपास जो है चला जाता है Asian Paints और 15 के आसपास चला जाता है Berger Paints. उसके आगे अगर हम देखें तो यहाँ पे 10-11 के आसपास चला जाता है Asian Paints और आगे जो है Berger Paints में कुछ जो है रिकवरी हमें देखने को मिलती है मार्जिन्स में। कहने का मतलब क्या है, अगर हम इसको पूरे ग्राफ को अगर हम देखें तो जो मार्जिन है कंपनी इसके जो मार्जिन है वो कहीं ना कहीं हमें टूटते हुए नज़र आ रहे हैं। ऐसे में कंपनियों का यानी कि जो पेंट मेकर कंपनियां हैं उनका कहना है कि डिमांड जो है बढ़ रही है, लेकिन साथ ही जब तक महंगाई पे कंट्रोल नहीं होता है तब तक जो है हमारे जो भी मार्जिन हैं कंपनी के, जो पेंट मेकर कंपनियां हैं उनके मार्जिन नहीं सुधरते हैं। तो डिमांड बढ़ रही है तो अच्छी चीज़ है, लेकिन मार्जिन तब तक नहीं सुधरेंगे जब तक जो है महंगाई वर्ल्ड वाइड जो है कंट्रोल नहीं होती। खाली इंडिया में कंट्रोल हो उससे काम नहीं चलेगा, जब तक कि वर्ल्ड वाइड जो है कंट्रोल हमें देखने को नहीं मिलेगा तब तक जो है कुछ भी कहना जो है संभव नहीं है। हालांकि जैसा मैंने बताया कि डिमांड बढ़ रही है तो शेयर के चार्ट पे कुछ ना कुछ जो है हमें देखने को मिलेगा, थोड़ी सी तेज़ी हमें जो है शेयर के चार्ट पे देखने को मिल सकती है। कमोडिटी मार्केट का ऐसा है कि कभी भी जो है कमोडिटी मार्केट में रॉ मटेरियल का प्राइस जैसे ही गिरता है, पहले से काफ़ी ज़्यादा प्राइस जो है गिर चुके हैं, तो वो भी एक अच्छी चीज़ है। तो Asian Paints हो या Berger Paints हो तो अभी के समय में आप फ्रेश बाइंग मेरे ख्याल से कर सकते हैं, या फिर आप होल्ड कर रहे हैं, कैरी कर रहे हैं तो कंटिन्यूसली कैरी आप इन दोनों ही stocks को अपने पोर्टफोलियो में कर सकते हैं। Asian Paints के अगर हम क्वार्टरली नंबर्स पे अगर नज़र डालें तो हमें देखने को मिलेगा कि सेल्स में बढ़ोतरी हमें देखने को मिल रही है पिछले क्वार्टर से आठ हज़ार चार सौ अट्ठावन से आठ हज़ार छः सौ सैंतीस। बाई ऑन बाई पे भी अगर हम देखें तो बाई ऑन बाई पे भी हमें जो है सेल्स में बढ़ोतरी देखने को मिलती है। ओपीएम कंपनी का कुछ जो है आ, मतलब हमें बेकार ओपीएम इसको नहीं मान के चल सकते हैं, यानी कि ओपीएम जो है अच्छा मेंटेन कंपनी ने किया हुआ है रॉ मटेरियल महंगा होने के बाद भी। पिछले साल से अगर देखें तो 18 परसेंट से 19 परसेंट ओपीएम हमें होता हुआ देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट की अगर हम बात करें तो नेट प्रॉफिट जो है इस क्वार्टर में हमें जो है एक हज़ार सत्तानवे करोड़ का देखने को मिला है, यानी कि पिछले क्वार्टर से कंपैरिजन करें तो वहाँ से 25-30 परसेंट का जंप हमें देखने को मिलता है। अगर बाई ऑन बाई पे भी कंपेयर करें तो बाई ऑन बाई पे भी अच्छा खासा जंप जो है हमें लगभग साठ पैंसठ करोड़ का जंप जो है हमें देखने को कंपनी के नेट प्रॉफिट में मिलता है। अर्निंग पर शेयर की बात करें तो अर्निंग पर शेयर भी इंप्रूव होती हुई हमें नज़र आई है। बाई ऑन बाई पे अगर हम कंपेयर कर लें या फिर क्यू ऑन क्यू पे कंपेयर कर लें, बाई ऑन बाई पे अगर कंपेयर करें तो दस दशमलव पाँच नौ से ग्यारह दशमलव एक आठ और क्यू ऑन क्यू पे करें तो आठ दशमलव एक छः से ग्यारह दशमलव एक आठ होती हुई हमें देखने को मिली है।
अगर हम कंपनी के नंबर्स की बात करें तो यहाँ जो ऑपरेटिंग सॉरी सेल्स की बात है तो पिछले जो साल के नंबर्स है, पिछले साल की जो सेल्स है, वहाँ ऑलरेडी जो है आगे निकल गए हैं इस साल के नंबर्स में। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो वहाँ भी जो है पिछले साल के नंबर्स में ऑलरेडी आगे निकल चुके हैं। ओपीएम कहीं ना कहीं कंपनी का थोड़ा सा ख़राब मैं कहूँगा, क्योंकि पिछले साल भी हमें सत्रह परसेंट के आसपास का देखने को मिला था और इस साल भी सत्रह परसेंट के आसपास देखने को मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं जो मार्जिन है कंपनी के टूट रहे हैं, जिस वजह से शेयर के चार्ट पे भी थोड़ी सी गिरावट हमें देखने को मिल रही है। पिछले तीन चार सालों में अगर हम ओपीएम देखें तो हमेशा उन्नीस बीस के ऊपर ही ओपीएम हमें देखने को मिला है, यानी कि दो परसेंट काफ़ी बड़ी बात है इतनी बड़ी कंपनी के लिए। नेट प्रॉफिट की अगर बात करें तो नेट प्रॉफिट अभी जो है तीन क्वार्टर का मिला के तीन हज़ार आठ सौ ग्यारह हो गया है, जो कि पिछले साल तीन हज़ार पिचासी करोड़ हमें देखने को मिल रहा था। यहाँ पे जो है टैक्स वगैरह अगर हम डिडक्शन करके हमें फाइनल क्वार्टर्स में जब नंबर्स आएंगे तब देखना होगा कि नेट प्रॉफिट के मामले में नंबर्स आगे निकले हैं या नहीं निकले हैं। लेकिन अभी तक उम्मीद ये जताई जा रही है, जैसे नंबर्स हमें देखने को मिल रहा है कि फोर्थ क्वार्टर के जब भी नंबर आएंगे तो जो 2022 के जो ईयरली अर्निंग्स है वहाँ पे जो है आगे हमें जो है इनसे आगे जो है नंबर्स हमें जाते हुए देखने को मिल सकते हैं। कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो प्रमोटर होल्डिंग जो है बावन दशमलव छः तीन परसेंट हमें देखने को मिल रही है दिसंबर 2022 के क्वार्टर में। उसके अलावा जो है अगर एफ आईज़ की बात करें तो एफ आईज़ में थोड़ी सी बिकवाली हमें देखने को मिली है, जो कि अट्ठारह दशमलव पाँच छः हमें देखने को मिल रही थी, वो अट्ठारह दशमलव एक एक परसेंट हमें अभी के समय में देखने को मिल रही है। कहने का मतलब ये है कि एफ आईज़ में थोड़ी सी सेलिंग जो है कहीं ना कहीं एशियन पेंट में हमें जो है देखने को मिली है। डी आईज़ की बात करें इसके अपोजिट तो हमें जो है डी आईज़ में बाइंग देखने को मिल रही है, जो कि हम जो है हमें पता भी है कि कंटिन्यूसली अगर हम डेली बेसिस पे डेटा चेक करें ओवरऑल मार्केट का तो एफ आईज़ में सेलिंग हमें देखने को मिल रही है लगातार काफ़ी महीनों से, और डी आईज़ में कंटिन्यूसली नेट बायर्स डी आईज़ यानी कि जो डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं वो नेट बायर्स बने हुए हैं, और जो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर हैं वो जो है नेट सेलर्स बने हुए हैं। पब्लिक होल्डिंग की बात करें तो बीस परसेंट के आसपास है और अदर होल्डिंग ना के बराबर है, zero point zero four percent के आसपास है। तो ज़्यादा कुछ नहीं है, एफ आईज़ में थोड़ी सी बिकवाली हमें देखने को मिली है, बाकी शेयर होल्डिंग पैटर्न में किसी भी तरह की कोई दिक्कत का सामना हमें नहीं करना पड़ रहा है। Berger Paints के नंबर्स की बात कर लें तो Berger Paints की जो सेल्स है दिसंबर 2022 में वो भी हमें बढ़ी हुई देखने को मिलती है पिछले क्वार्टर से, और बाई ऑन बाई पे देखें तो वहाँ से भी। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो बाई ऑन बाई पे थोड़ा सा गिरा हुआ हमें देखने को मिलता है, वो उसकी वजह क्या है मैंने बताया। ओपीएम जो होता है कंपनी का, ओपीएम जो है कहीं ना कहीं Berger Paints का टूटता हुआ नजर आया दिसंबर 2022 के क्वार्टर में। दो परसेंट ओपीएम गिरा है बाई ऑन बाई पे, और क्यू ऑन क्यू पे जो है एक परसेंट का ओपीएम गिरा है, वरना कंपनी ने जो सेल्स है कंपनी की जो रिवेन्यू है कंपनी ने तो उतना ही रिवेन्यू जनरेट किया जितना वो करती है हर क्वार्टर में।
बस क्या है कि मार्जिन कंपनी के टूटे हैं, उस वजह से जो है ऑपरेटिंग प्रॉफिट थोड़ा सा कम कंपनी को हुआ है। नेट प्रॉफिट की अगर बात करें तो नेट प्रॉफिट जो है हमें 201 करोड़ का देखने को मिलेगा इस क्वार्टर में दिसंबर 2022, जो कि 220 था पिछले क्वार्टर में और 219 था पिछले साल। कहने का मतलब सॉरी 219 नहीं, मेरे ख्याल से दो सौ तिरपन हो सकता है। जी हाँ, दो सौ तिरपन था पिछले साल। कहने का मतलब ये है कि हमें जो है दोनों ही बेसिस पे क्यू ऑन क्यू पे और बाई ऑन बाई पे गिरावट का सामना करते हुए देखने को मिला है ये शेयर। अगर हम बाई ऑन बाई पे नंबर्स देखें तो सेल्स के मामले में ऑलरेडी आगे निकल गए हैं कंपनी के नंबर्स। ऑपरेटिंग प्रॉफिट में कंपनी के नंबर्स आगे निकल गए हैं पिछले साल के नंबर्स से। ओपीएम की बात करें तो ओपीएम कहीं ना कहीं थोड़ा सा गिरता हुआ हमें पिछले साल से एक परसेंट के करीब गिरता हुआ हमें देखने को मिल रहा है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट जो है हमें आठ सौ पचानवे करोड़ का अभी तीन क्वार्टर का देखने को मिल रहा है, जो कि आठ सौ तैंतीस करोड़ था पिछले साल। इस साल के फोर्थ क्वार्टर के नंबर्स ऐड हो जाएंगे और नंबर्स ऐड होने के बाद जो है और टैक्स वगैरह सब डिडक्ट करने के बाद हम देखेंगे कि नंबर्स पिछले साल के नंबर से यानी कि 2022 के नंबर से आगे निकलते हैं या नहीं निकलते हैं। निकलते हैं तो शेयर के लिए अच्छी चीज़ है, नहीं निकलते हैं तो शेयर में थोड़ा सा हमें बियरिश मोड देखने को मिल सकता है। Berger Paints की शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो 75 परसेंट के आसपास जो है हमें प्रमोटर होल्डिंग देखने को मिलती है। और एफ की बात करें तो एफ जो है ग्यारह दशमलव ग्यारह परसेंट के आसपास है, यानी कि पिछले क्वार्टर से जो है पॉइंट ज़ीरो टू परसेंट की थोड़ी सी गिरावट जो है हमें एफ में देखने को मिली है। डी में ज़्यादा गिरावट हमें देखने को मिल रही है, जो कि एक सरप्राइजिंग चीज़ मेरे ख्याल से, क्योंकि डी में जो है अगर एफ में बिकवाली हो रही है तो डी में बाइंग ज़रूर होनी चाहिए थी, लेकिन कोई बात नहीं, डी में अगर बिकवाली हो रही है तो एफ में बिकवाली नहीं हो रही है, मेन चीज़ ये हम मान के चल सकते हैं। पब्लिक होल्डिंग ग्यारह परसेंट के आसपास है, तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में भी किसी तरह की कोई दिक्कत हमें जो है अभी तक देखने को इसमें नहीं मिल रही है। तो चाहे Asian Paints हो चाहे Berger Paints हो, आप दोनों को ही अपने पोर्टफोलियो में होल्ड कर सकते हैं। साथ ही जो है जो लेवल अवेलेबल है वहाँ पे जो है आप वो क्वांटिटी को ऐड कर सकते हैं, या फिर नए जो लोग हैं वो फ्रेश जो है बाई इस में बाइंग अपनी कर सकते हैं। शेयर अभी के समय में चल नहीं रहे हैं, लेकिन जैसे ही कमोडिटी मार्केट में प्राइस थोड़े से सस्ते होते हैं रॉ मटेरियल के, या फिर जैसे मैंने बताया डिमांड इंप्रूव होती हुई हमें देखने को मिल रही है, तो जैसे ही डिमांड इंप्रूव होती है दोनों ही शेयर हमें चलते हुए देखने को मिल सकते हैं। और Berger Paints का जैसे मैंने बताया 630 के आसपास का हमें जो है रेसिस्टेंट बनता हुआ इसका देखने को मिल रहा है, तो 630 जैसे ही क्रॉस करेगा तो 700 रुपये तक जाने के पूरे पूरे चांसेस ये शेयर जो है रखता है। दोनों को आप होल्ड कर सकते हैं, कैरी कर सकते हैं और चाहे तो अपनी क्वांटिटी को बढ़ा भी सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है जानकारी आपको अच्छी लगी हो। वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।